हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज reasoning की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं reasoning का एक बहुत ही important topic counting figure. Counting figure के लिए बहुत सारे कमेंट मेरे पास आ रहे थे पिछली कई वीडियो में कि सर काउंटिंग फिगर पे वीडियो बनाइए, बहुत सारे प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे देखिए मेन प्रॉब्लम यही होती है कि जब भी क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के दे दिया जाता है Exam में तो वो क्वेश्चन Solve नहीं होता है, ठीक है। जो ट्रिक आप याद करते हैं या आप सीखते हैं वो ट्रिक उसमें अप्लाई नहीं होती है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इस सारे टाइप के क्वेश्चन कवर कराने वाला हूँ विद शॉर्ट ट्रिक, और आपको वो तरीका भी बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको ये याद रखना है कि अगर क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करके दे दिया जाए तो उसी ट्रिक को अप्लाई कर दिया जाए। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। अगर वीडियो पसंद आए, समझ में आए तो लाइक जरूर करिएगा। अगर आप चाहते हैं लगातार आपको इसी तरीके की वीडियोस मिलती रहे तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपके पास लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहे। और ये पार्ट वन है, इसका पार्ट टू भी जल्दी आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से, और मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगी और आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, यहाँ पे लिखा है मैंने counting number of triangle in a triangle. जब भी ट्रायंगल के अंदर में ट्रायंगल्स आपको काउंट करने होते हैं तो कैसे काउंट करते हैं। मान लीजिए एक ट्रायंगल आपको दिया गया है, ठीक है, और उसमें एक लाइन ड्रॉ कर दी गई, तो अब आप काउंट कर सकते हैं कि कितने इसमें ट्रायंगल्स बने हैं, ठीक है। जैसे एक तो ये हो गया वन, एक ये हो गया टू, एक ये हो गया थ्री, तो ये तो आपने बता दिया। बट अभी इसके अंदर मैं बहुत सारे स्मॉल ट्रायंगल क्रिएट कर दूं, किस तरीके से, इस तरीके से बहुत सारी लाइनें ड्रॉ कर दूं। अब बताओ कि इसमें कितने ट्रायंगल हैं, तो ये अब डिफिकल्ट हो जाएगा। बट ये कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है अगर आप ये ट्रिक सीख जाते हैं। देखिए ये बहुत ही आसान सी ट्रिक है, बहुत सारे बच्चों को पता भी होगी। यहाँ पे बस आपको क्या करना है, इसके अंदर ये नंबर डाल देना है वन टू थ्री फोर और उनको प्लस कर लेना है। जैसे नंबर को प्लस करते हैं one plus two plus three plus four, तो इनको प्लस करेंगे क्या हो जाएगा, वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, और थ्री सिक्स और फोर टेन। तो ये आपका नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो जाएंगे टेन। अब चाहे इसमें कितने भी बना दिए जाएँ आप उसको भी कर सकते हैं। मान लीजिए ये और बढ़ा दिया जाए तो फाइव हो जाएगा, ये और बढ़ा दिया जाए तो सिक्स हो जाएगा, ये और बढ़ा दिया जाए, इधर भी बढ़ा दिया जाए, कितना भी बढ़ा लीजिए, बस उनको नंबर को प्लस आपको करना है। ये आपको दो सेकंड का काम होगा, ईजिली कर लेंगे। चलिए अगर इसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया जाए, अब यही तो चीज़ है सीखने की कि अगर थोड़ा थोड़ा सा चेंज करके क्वेश्चन में दे दिया जाए आप उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, और Exam में यहीं पे मेन प्रॉब्लम आती है कि जब क्वेश्चन को हल्का सा चेंज करके दिया जाता है तो अब उसको कैसे Solve करें। अब ये क्वेश्चन है, इसमें आपको ये तो पता है कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स अगर ये लाइन ड्रॉ कर दी जाती है कैसे प्लस करते हैं, तो यहाँ पे अगर इसमें लाइन ड्रॉ कर दी जाती जाती है तो तब कैसे करना है। तो इसमें ये तो आपने कर ही लिया वन टू थ्री फोर, तो फोर ये इनको सभी को प्लस करेंगे तो टेन। अब अगर इसमें एक लाइन ड्रॉ की जाए तो टू की मल्टीप्लाई, टू लाइन ड्रॉ की जाए तो थ्री की मल्टीप्लाई, थ्री लाइन ड्रॉ की जाए तो फोर की मल्टीप्लाई, इस तरीके से इसमें चलती हैं। तो वन की गई है तो टू की, और इसका टू क्यों की गई है क्योंकि एक तो ये बन गया और एक ये बन गया, तो यानी कि इसमें total of number of triangles कितने हो गए ट्वेंटी। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो ना समझ में आती रहे तो साथ ही साथ कमेंट में बताते रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन कवर कराने हैं इस वीडियो में और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहने वाली है। नेक्स्ट टाइप है आपका counting number of triangles in square या रेक्टेंगल। जब भी स्क्वायर और रेक्टेंगल के अंदर में ट्रायंगल्स आपको काउंट करने होते हैं तब कैसे करना होगा वो सीख लीजिए। यहाँ पे देखिए ये आपका है एक स्क्वायर, इसके अंदर में इस तरीके से दो डायगोनली लाइन ड्रॉ की गई है और इसमें पूछा नंबर ऑफ ट्रायंगल्स अब कितने बन गए, तो बहुत ही आसान है, ये तो सभी को पता होगा, one two three four, four की मल्टीप्लाई टू में करिए एट नंबर ऑफ ट्रायंगल्स इसमें हो गए। अब बात आती है कि अगर और लाइन ड्रॉ कर दी जाए तो और लाइन ड्रॉ कर लीजिए, चाहे जितनी लाइन ड्रॉ कर लीजिए, तब भी आपको कॉन्सेप्ट यही यूज करना है, one two three four five six और सिक्स की मल्टीप्लाई टू में तो ट्वेल्व। मान लीजिए और लाइन ड्रॉ कर दी जाए, एक लाइन और ड्रॉ कर दी जाए तो कितना हो गया ये आपका सिक्स हो गया था, ये हो जाएगा सेवन और एट यहाँ पे हो जाएगा आपका इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा, मतलब इसको पूरा काउंट करेंगे तो एट बन जाएगा ये, तो एट आपका हो जाएगा। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, एट की मल्टीप्लाई टू में कर देंगे तो ये सिक्सटीन हो जाएगा अगर इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर दी जाए तो। यहाँ तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि सिंपल है, अभी तक बहुत ही ईजी लेवल में करा रहा हूँ, धीरे धीरे लेवल को इंक्रीज करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जब इनको ही दोनों को प्लस कर दिया जाएगा, अब इन दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो तब कैसे काउंट करना है ये सीख लीजिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, कई बार Exam में आ चुका है। अब जैसे ये क्वेश्चन है आपका और इसमें दो जो आपके ये स्क्वायर्स हैं इनको प्लस कर दिया गया है, तो तब आपको बताना है कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए, चाहे ये कितने भी बॉक्सेस को आप ऐड करते जाएं, कितने भी करते जाएं, कितने भी करते जाएं, आपको पता है कि एक बॉक्स में कितने आपके ट्रायंगल्स होंगे, ट्रिक आपको पता है। तो यहाँ पे देखिए इसमें जितनी भी लाइनें ड्रॉ होंगी आपको वन टू थ्री करके काउंट कर लेना है, उनको टू से मल्टीप्लाई कर देना है, तो सिक्सटीन आ गया। तो अगर सिक्सटीन इसमें है तो सिक्सटीन इसमें होगा, तो सिक्सटीन इसमें होगा, तो इसका मतलब इनमें दोनों में कितना होगा, सोलह और सोलह बत्तीस, बत्तीस नहीं है, कुछ एक्स्ट्रा है। एक्स्ट्रा क्यों है? क्योंकि इसमें ये दो जुड़े हैं, जुड़ने के बाद में कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बनाएंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जहाँ पे भी दो ट्रिक को ऐड किया जाएगा, यानी कि दो अलग अलग ट्रिक को एक जगह मिला के क्वेश्चन को Solve किया जाएगा, या फिर दो इस तरीके से जोड़े जाएंगे, तो जो दो जुड़ेंगे ना पॉइंट बनेंगे, उनको आपको जरूर काउंट कर लेना है। तो ये कितने हो जाएंगे, दो ये ऐड हो जाएंगे, तो कितना हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस और दो चौंतीस। तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो गए इसमें, थर्टी फोर। इसका लॉजिक भी जान लीजिए, ये क्यों ऐसा क्यों हुआ है। अब दो ट्रायंगल को हम जोड़ रहे हैं तो ये वाला एक तो ये वाला बन के आ गया, ये आपका ये बन के आ गया, तो ये इसलिए दो हमने काउंट किए। तो आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है भाई। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे मूव करते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
अब क्वेश्चन नंबर फाइव में है आपका, देखिए एक ये पूरा का पूरा है बड़े वाला और एक इसके अंदर बना हुआ है छोटे वाला। अब इसमें बताना है नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हैं। अगर आपको ट्रिक नहीं पता होगी तो काफ़ी टाइम लग सकता है और क्वेश्चन रॉन्ग भी हो सकता है। ट्रिक पता होगी तो दो ही सेकंड का क्वेश्चन है, तीसरी सेकंड का क्वेश्चन ही नहीं है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से बहुत सारी लाइनें इसमें ड्रॉ हैं, ठीक है। फिर इसके अंदर एक छोटा और बॉक्स बना है। अब आपको बताना है नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हैं, तो आपको सिंपली वैसे one two three four five six seven eight तक काउंट करना है। फिर इसके अंदर भी वही है, आपको क्या करना है, देखिए बाहर वाले में जितने होंगे सिक्सटीन है, अंदर वाले में भी उतने ही होंगे क्योंकि उतनी लाइन ड्रॉ है उतना ही है। तो जितने भी मतलब हम बोल सकते हैं कि जितने बड़े वाले ट्रायंगल्स होंगे उतने ही छोटे वाले ट्रायंगल्स होंगे। तो यहाँ पे कितना होगा, सोलह और सोलह बत्तीस, तो बत्तीस ट्रायंगल इस इसमें हो जाएंगे, ठीक है भाई। तो आशा करता हूँ कि ये पांचवा क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। यानी कि सिंपली वही वाली ट्रिक है जो इससे पहले थी, बस अब यहाँ पे दो क्वेश्चन इसमें ऐड हो गए हैं, यानी कि दो छोटे छोटे इसमें दो बॉक्स बन गए हैं। ट्रिक वही है, कुछ एक्स्ट्रा तो चेंज नहीं किया ना मैंने। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव भी आपका हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में, जिसमें दो ट्रिक एक साथ में अप्लाई होगी। अब ये वाला एक अलग से बन गया, ये आप अलग से करेंगे, और ये वाला जो ऊपर वाला है ये अलग से करेंगे। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस वाले की सबसे पहले, तो ये अभी मैं आपको बताया था जब भी एक ट्रायंगल के अंदर में लाइनें ड्रॉ की जाती हैं तो स्मॉल ट्रायंगल बनते जाते हैं, तो उनको कैसे करना है, वन टू है तो वन प्लस टू कर देंगे तो थ्री ट्रायंगल्स इसमें बन गए। अब नीचे वाले का तो मैं अभी आपको ऊपर ही बताया है कि कैसे करना है। इन सभी में एक वन टू थ्री आपको लिखना है और उसकी मल्टीप्लाई टू में कर देनी है। तो one two three four five six seven eight आपने लिखा और एट में मल्टीप्लाई टू की गई तो सिक्सटीन हो गया। तो सिक्सटीन प्लस थ्री आपका कितना हो जाएगा, सिक्सटीन प्लस थ्री। और ये आप देखिए मैंने अभी बताया था ना ऊपर, जब भी दो ट्रिक को ऐड किया जाए या फिर दो किसी भी को जोड़ा जाए बीच में, यानी कि हम ट्रिक तो सीखते हैं सिंगल के लिए, बट जब भी इन दो को जोड़ा जाता है तो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बन जाते हैं ट्रायंगल्स। तो यहाँ पे भी एक्स्ट्रा बनेंगे, जैसे ये दो पॉइंट है तो दो को ऐड कर लीजिए डायरेक्ट ही। अब ये देख लीजिए कहाँ से बने हैं। अब एक तो ये बन गया पूरा बड़े वाला और एक ये बन गया, क्योंकि ये दोनों को जोड़ा गया है। अब इन दोनों को ये अलग ट्रायंगल को जोड़ा गया है और इस स्क्वायर को अलग से जोड़ा गया है, ठीक है। तो जब इन दोनों को जोड़ा जाएगा तो ये आपका बन जाएगा दो अलग नए ट्रायंगल, ठीक है। तो ये हो जाएंगे दो अलग से, कितना हो जाएगा सोलह और तीन आपका उन्नीस और दो इक्कीस, तो इक्कीस नंबर ऑफ ट्रायंगल्स इस क्वेश्चन में हो जाएंगे, ठीक है भाई। चलिए अब थोड़ा और लेवल को इंक्रीज करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। तो ये भी देखिए बिल्कुल दो ट्रिक का कॉम्बिनेशन होगा और इसमें कुछ और एक्स्ट्रा भी ऐड कर दिया गया होगा, ठीक है। तो अब ये सेवन वाला क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार Exam में आ चुका है। इसको कैसे करना है आप ये देखिए पहले, इतना सिर्फ और एक्स्ट्रा मत देखिए, ठीक है। इसमें अभी आप कितना काउंट करके आए हैं, देखिए सोलह तो मैंने इसमें किया था, सोलह, तीन इसमें किया था, तीन ये और दो ये पॉइंट ऐड किए थे, किए थे ना। अभी ऊपर जो मैंने करके आया हूँ तो इक्कीस थे ना उसमें, तो दो ये हो गए, तो सोलह प्लस तीन, तीन इसमें हो जाएंगे, दो ये हो जाएंगे, तो कितने हो गए इक्कीस। यहाँ तक तो आपका बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब आते हैं नेक्स्ट चीज़ों पे कि जो और एक्स्ट्रा ऐड हुई है।
अब जैसे ये एक्स्ट्रा है इसमें, ठीक है, ये वाला एक्स्ट्रा है इसमें। अब मुझे बताइए इसमें टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने होंगे, थ्री होंगे ना। अब थ्री में से ये वाला तो काउंट हो चुका है क्योंकि इसके अंदर काउंट हो चुका है, तो बचेंगे कितने, दो बचेंगे। दो कौन कौन से बचेंगे, एक तो ये बच जाएगा और एक ये पूरा बच जाएगा, ठीक है ना। तो एक तो ये वाला हाफ वाला और एक ये, तो दो इसमें हो जाएंगे भाई, टू इसमें हो जाएंगे, टू इसमें हो जाएंगे, तो ये टू इसमें, टू इसमें, समझे कैसे हुए टू। अब एक ये पूरा बड़े वाला हो जाएगा, एक ये बड़े वाला हो गया। फिर आपका देखिए इस वाले को देखिए थोड़ा, एक ये हो जाएगा और फिर एक ये हो जाएगा, एक ये और एक ये हो जाएगा। अब इन सभी को प्लस कर लीजिए तो कितने हो गए आपके नंबर ऑफ ट्रायंगल्स, 28। प्लस कर लीजिए इनको, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। एक बार और रिपीट कर देता हूँ, यहाँ तक तो 21 तक तो आपको समझ में आ गया होगा यहाँ तक, ठीक है। अब इसमें आप मुझे बताइए, एक तो पूरा का पूरा ये और एक ये बाहर वाला जो निकला हुआ है, दो इसमें, फिर दो ही बिल्कुल इधर होंगे, एक ये और एक ये बाहर निकला हुआ है। इस अंदर वाले को हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये वाला तो हमारा ऑलरेडी काउंट है, ये, ये वाला सिर्फ, ठीक है ना, ये हमारा ऑलरेडी काउंट है इन 21 में। दो तो हमने ये काउंट कर लिए तो ये हमारा यहाँ तक हो चुका है। ये वन वन कौन से तीन काउंट होंगे, एक तो ये पूरा बड़े वाला, ठीक है, फिर एक हमारा होगा यहाँ तक हमारा हो चुका है, एक यहाँ ये भी हो गया, एक हमारा ये वाला होगा और एक हमारा ये वाला होगा, तो एक ये एक ये, तो 28 is the right answer. आशा करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर सेवन भी आपको समझ में आ गया होगा। अब इस टाइप के क्वेश्चन आपको ज़्यादातर कोई कराएगा नहीं, क्योंकि इन क्वेश्चन को मतलब कराने की बिल्कुल कोई ऐसी तो शॉर्ट ट्रिक नहीं होती है कि बिल्कुल आपको वन टू थ्री लिख के ही ऐड हो जाएंगे, थोड़ा सा आपको लॉजिकली समझाना पड़ेगा, ठीक है ना, और आपको भी समझना पड़ेगा। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, ये भी आपका ट्रिक का ही कॉम्बिनेशन है, पर अब ये क्वेश्चन बहुत कम आपको कोई कराएगा, क्योंकि इसमें कराते ही आपको लगेगा कि यार ट्रिक तो हमारी लगी नहीं। ट्रिक लगती है पर आपको सीखना पड़ेगा, जिस टाइप के क्वेश्चन Exam में देखने को मिलते हैं वही सीखने पड़ेंगे। तो एट में आपको तीन जगह ये प्लस कर दिया गया है, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। अब आपको पता है एक के तो हम काउंट कर लेते हैं, तो इसमें कितने होंगे, एट इसमें हो जाएंगे, एट इसमें हो जाएंगे, एट इसमें हो जाएंगे, यहाँ तक तो आप कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब ये जो प्लस हुए हैं, जो इनको जोड़ा गया है साथ में, ये भी तो हमें देखना पड़ेगा ना। तो इनको देखने के लिए आपको बताया था मैंने, अगर ये दो पॉइंट ऐड हुए हैं तो दो तो इसके प्लस होंगे। अब ये मत सोचिएगा कि अगर ये प्लस कर लिया हमने तो ये वाला तो काउंट हो गया, ये काउंट नहीं हुआ, ये इसके साथ में अलग से जुड़ेगा, तो फिर ये दो पॉइंट अलग से ऐड होंगे, ठीक है। यानी कि ये वाला दो बार काउंट होगा, ये वाला दो बार काउंट होगा, क्योंकि ये इसके साथ में भी ऐड है और ये इसके साथ में भी ऐड है, इसके नंबर ऑफ ट्रायंगल्स दो बार काउंट होंगे। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 28, और एक आपका जो ये बड़े वाला है तो ये जो एक मैंने ऐड किया है ये पूरा का पूरा आपका ये वाला बड़े वाला ट्रायंगल है, ठीक है ना। तो एक ये ऐड होगा तो ट्वेंटी नाइन यहाँ पे होगा। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, मतलब ये कुछ Questions जो मैं आपको करा रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, इनको तो चाहिए आप कई बार देख के रट लीजिए, ये Exam में कई बार आते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। अब नाइन आपका एक अलग टाइप का हो गया, जब ट्रायंगल के अंदर एक और ट्रायंगल कुछ इस तरीके से बना दिया जाता है तब इसमें अगर काउंट करने को दे दिया जाए तब कैसे करना होता है। अब यहाँ पे बहुत ही सिंपल है, जितने भी ट्रायंगल्स आपको दिखें, सिंपली आपको मैं बता रहा हूँ, जितने भी ट्रायंगल्स आपको दिखे उनमें आपको वन टू डाल देना, वन टू थ्री फोर दिखने बंद हो गए तो बस आप इनको कितना करना है, इन सभी को फोर और एक प्लस आपका ये बड़े वाला करके कर देना है प्लस, यानी कि फाइव आपके ट्रायंगल्स है इसमें। यानी कि जितने आपको इसमें अंदर दिख रहे हैं, अंदर दिख रहे हैं वन टू थ्री फोर आपने कर दिया और एक प्लस कर दिया बड़े वाला है बाहर वाला, तो ये फाइव आपका राइट आंसर हो जाएगा। अभी देखिए इसके अंदर जब ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल बनते चले जाते हैं, जब ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल बन, अब मुझे पता चल गया कि एक ट्रायंगल के अंदर जब दूसरा ट्रायंगल बनता है तो मेरे चार ट्रायंगल बनते हैं, फिर उसके अंदर बनेगा फिर चार बनेंगे, उसके अंदर बनेगा फिर चार बनेंगे, उसके अंदर बनेगा फिर चार बनेंगे, तो मुझे पता चल जाएगा कि चाहे जितने भी ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल बना ले मैं उसको Solve कर लूँगा। जैसे ये इस ट्रायंगल के अंदर ये ट्रायंगल बना तो मुझे पता चल गया ये चार ट्रायंगल है, फिर इसके अंदर एक और ट्रायंगल बना, फिर मुझे पता चल गया चार ट्रायंगल और बन गए, इसके अंदर एक और ट्रायंगल बना तो ये चार और बन गए, और एक ये अपना बड़े वाला एक हो जाएगा ये, तो कितना हो जाएगा चार तिया बारह और एक तेरह, तो तेरह ट्रायंगल इसमें टोटल नंबर हो जाएंगे। समझ गए? क्वेश्चन नंबर टेन भी आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है ये भी, ये भी क्वेश्चन Exam में पूछ लिया जाता है, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। अब इसको करना कैसे है, देखिए अब आपको एक ट्रायंगल के अंदर एक ट्रायंगल भी दे दी, ठीक है, और उसमें लाइन फिर ड्रॉ भी कर दी, तो इसको भी आपको वैसे ही करना है, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। आपको पता है ना इसको कैसे Solve करना होता है, इसको कैसे Solve करना होता है, यानी कि इसको पता है ना एक ट्रायंगल के बीच में जब एक लाइन ड्रॉ होती है, पता है ना इसमें वन प्लस टू करके दोनों को प्लस कर देते हैं, थ्री ट्रायंगल होते हैं। अगर आपको इतना पता है तो आप इसको बिल्कुल Solve कर लेंगे। तीन ये हो गए, तीन ये हो गए और तीन ये हो गए, ठीक है। अब कितने हो गए, तीन तिया नौ, नौ तो ये हो गए, एक ये पूरा बड़े वाला और एक ये, एक एक इनको प्लस कर लीजिए तो कितना होगा, नौ और दो ग्यारह, तो ग्यारह इसमें हो जाएंगे ट्रायंगल। तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना भाई। तो ये बहुत अच्छे अच्छे Questions हैं आपके जो Exam में पूछे जाते हैं, और यहाँ पे ट्रिक वही होती है जो सबसे पहले सिखाई मैंने और अभी तक भी वही चलती हुई आ रही है, बस आपको लगाने का तरीका आना चाहिए कि किस तरीके से उसको अप्लाई करना है, ठीक है ना। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ जाते हैं। ट्वेल्व में आपको क्या करना है, अब ये आपको एक स्टार टाइप दे दिया बना के, ठीक है, इस तरीके से, और उसमें पूछा नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने होंगे, तो बहुत ही सिंपल है, मतलब रट लीजिए चाहे कुछ भी कर लीजिए, हमेशा one two three four five करना है और टू की मल्टीप्लाई करना है, टेन आपका राइट आंसर।
ठीक है ना भाई, कुछ हार्ड नहीं है ये बिल्कुल भी, एक दो बार वीडियो को आपको देखना पड़ेगा। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो कि हमेशा एक हवा बना के रखते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे Solve करना है, इसलिए एंड में रखा था कि जो वीडियो को पूरा देखेगा उसी को ये क्वेश्चन सीखने को मिलेगा। अब ये चाहे कितना भी बड़ा दे दिया जाए, कितना भी बड़ा, और बड़ा कर लीजिए इसको, उसमें और ट्रायंगल बढ़ा लीजिए इस तरीके से, और बढ़ा लीजिए, जितने बढ़ाए जा सकते उतने बढ़ा लीजिए। आप इसको चुटकियों में कर देंगे, मतलब देखते ही सबसे आसान लगने लगेगा आपको। इसमें मैं बताऊं आपको ट्वेंटी सेवन, तो आपको कैसा लगेगा कि कुछ करा भी नहीं और ट्वेंटी सेवन कैसे आंसर आ जाएगा। देखिए ट्रिक है इसकी, बस आपको ये याद करना पड़ेगा कि बेस अगर एक है तो एक ट्रायंगल, बेस अगर दो है तो पाँच ट्रायंगल, बेस तीन है तो अगर तेरह ट्रायंगल, बेस अगर चार है तो सत्ताईस। बेस का मतलब क्या है यहाँ पे, बेस भी देखिए, यानी कि वन टू थ्री फोर ये बेस है, तो फोर है तो आपका ट्वेंटी सेवन। बेस अगर फाइव होता तो फोर्टी एट हो जाते, और यहाँ पे आपके फोर फाइव तक ही पूछे जाते हैं, इससे ऊपर पूछे भी नहीं जाते। बेस आप इधर से भी काउंट कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है। नहीं ये शायद इधर से गलत हो गया, तो आप इसे नीचे से करिएगा वन टू थ्री फोर, तो ये फोर आपका है तो आपको यहाँ पे ये लिखना है, ठीक है। फाइव होता तो फोर्टी एट हो जाता, सिक्स होता तो आपका सेवेंटी एट हो जाता, और सेवन होता तो आपका वन एट, एक सौ अट्ठारह हो जाता। तो अब बताइए कि ये क्वेश्चन कैसा आपको लगा। अगर आगे से ये क्वेश्चन देखने को मिलता है तो चुटकियों में कर देंगे ना, सेकंडों में कर देंगे, ठीक है।